नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा खास शो एमपी का रण और मैं हूं आपके साथ साइमा। मध्य प्रदेश में सत्ता बदलने के साथ साथ बहुत कुछ बदल रहा है, जो मध्य प्रदेश की जनता के साथ साथ देश की जनता के लिए भी नया है। एक तरफ मध्य प्रदेश में मोहन राज की शुरुआत जोरों शोरों के साथ हो चुकी है, तो वहीं दूसरी तरफ पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान को एक के बाद एक झटके ही लग रहे हैं। शायद शिवराज सिंह चौहान का ये बोलना कि मैं दिल्ली नहीं जाऊंगा और अपने लिए कुछ मांगने से बेहतर है मैं मर जाना पसंद करूंगा, ये BJP आला कमान को रास नहीं आया है और इसलिए शिवराज सिंह चौहान की मुश्किलें एक के बाद एक बढ़ती जा रही हैं। दरअसल मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री Mohan Yadav ने आते ही एक बात और भी बिल्कुल साफ कर दी है कि अंधविश्वास पर बिल्कुल भरोसा नहीं करना है। इसलिए तो सीएम बनते ही Mohan Yadav ने ऐसा कमाल कर दिया जो अभी तक कोई नहीं कर पाया था। क्या कुछ नया किया है मध्य प्रदेश के नए सीएम ने और पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान को क्या जोरदार झटका लगा है, सब कुछ आपको एक एक करके हमारे खास शो में बताते हैं। दरअसल मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में बम्पर जीत के बाद BJP ने शिवराज सिंह चौहान को सबसे बड़ा झटका दिया। इस बार पार्टी ने शिवराज सिंह चौहान की जगह Mohan Yadav को सीएम बनाया। अब अटकलें ये लगाई जा रही हैं कि Mohan Yadav की कैबिनेट में भी शिवराज सिंह चौहान को जोरदार झटका लग सकता है। दरअसल Mohan Yadav की कैबिनेट में उन नेताओं को बाहर किया जा सकता है जो शिवराज सिंह चौहान के मंत्रिमंडल में शामिल थे। चौंकाने वाले फैसले लेने में माहिर BJP मंत्रिमंडल में नए चेहरों को मौका दे सकती है। मंत्रिमंडल के गठन के लिए सीएम Mohan Yadav दिल्ली भी गए। पार्टी हाईकमान से मुलाकात कर कैबिनेट विस्तार में शामिल होने वाले नेताओं के नाम को भी फाइनल होने की संभावना जताई जा रही है। इसके साथ ही सीएम के अलावा पार्टी प्रदेश अध्यक्ष, संगठन महामंत्री को भी दिल्ली बुलाया गया। वहीं दूसरी तरफ ज्योतिरादित्य सिंधिया का दबदबा भी Mohan Yadav की कैबिनेट में साफ तौर पर दिखाई पड़ सकता है। माना दरअसल ये जा रहा है कि सिंधिया खेमे के कई विधायकों को कैबिनेट में जगह मिल सकती है और अगर ज्योतिरादित्य सिंधिया को ज्यादा तवज्जो मिली तो शिवराज सिंह चौहान को जोरदार झटका लग सकता है और उनके मंत्रियों को भी कैबिनेट में शामिल नहीं किया जाएगा। शिवराज को क्यों लगेगा झटका?
दरअसल BJP ने जिस तरह से सीएम पद को लेकर चौंकाया था, उसके बाद से माना जा रहा है कि मंत्रिमंडल में भी चौंकाने वाले नाम हो सकते हैं। BJP नई पीढ़ी के नेताओं को मौका दे रही है। ऐसे में पार्टी के कई सीनियर नेताओं का मंत्रिमंडल में जगह मिलने की संभावना कम है। शिवराज कैबिनेट के 12 मंत्री इस बार चुनाव हार गए हैं। ऐसे में पार्टी नए चेहरों को मौका दे सकती है, ये कहना गलत नहीं है। वहीं जातिगत और क्षेत्रीय संतुलन के लिए कुछ पुराने चेहरों को फिर से मौका दे सकती है। हालाँकि अटकलें हैं कि शिवराज सिंह चौहान के मंत्रिमंडल में शामिल नेताओं को कैबिनेट में जगह नहीं दी जाएगी। अब असल में होता क्या है और किन लोगों को जगह मिलेगी कैबिनेट में, किन को बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा, ये तो कैबिनेट की मीटिंग में ही तय होगा। सिंधिया का दबदबा क्यों? मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में बम्पर जीत के बाद ज्योतिरादित्य सिंधिया का नाम भी सीएम पद की रेस में था। सिंधिया खेमे के कई नेता चुनाव हारे हैं। हालाँकि सिंधिया के लिए राहत की बात यह है कि उनके खेमे के नए चेहरे चुनाव जीत कर आए। माना जा रहा है कि सिंधिया गुट को साधने के लिए Mohan Yadav की कैबिनेट में तीन से चार नेताओं को मंत्रिमंडल में जगह दी जा सकती है। सिंधिया खेमे से तुलसी सिलावट, गोविंद सिंह राजपूत और प्रभु राम चौधरी को जिम्मेदारी दी जा सकती है। दरअसल अटकलें ये भी लगाई जा रही हैं कि लोकसभा चुनाव से पहले निगम और मंडल की नियुक्तियाँ भी नए सिरे से की जाएँगी। निगम और मंडल में सिंधिया खेमे के नेताओं को जगह देकर उन्हें साधने की कोशिश होगी, वहीं दूसरे गुट के नेताओं को भी साधने की कोशिश की जाएगी। BJP इस बार मंत्रिमंडल में नए और पुराने चेहरों को मौका देने वाली है। चौंकाने वाला होगा फैसला। BJP अक्सर चौंकाने वाले फैसले लेने के लिए जानी जाती है। माना जा रहा है कि मंत्रिमंडल के विस्तार में भी BJP नए चेहरों को मौका देकर सबको चौंका सकती है। जातिगत और क्षेत्रीय संतुलन को साधने के लिए पहली बार विधायक बने नेताओं को भी कैबिनेट में जगह मिल सकती है। एक तरफ शिवराज को लेकर बातें चल रही थी, तो वहीं दूसरी तरफ नए सीएम Mohan Yadav ने ऐसा कुछ कर दिया जिसके बाद उनकी तारीफें पूरे देश में की जा रही हैं। मुख्यमंत्री Mohan Yadav ने उज्जैन में रात बिताकर तोड़ा मिथक। दरअसल मध्य प्रदेश के उज्जैन में सालों से एक मिथक था कि कोई भी राजा यहाँ रात को नहीं रुक सकता। इस वजह से देश के कोई भी नेता यहाँ रात को नहीं रुक सके। इसके पीछे कहा यह जाता था कि यहाँ के राजा महाकाल हैं। इस बार मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर Mohan Yadav ने इस मिथक को भी तोड़ दिया है। वो रात में यहाँ पर रुके। उन्होंने कहा कि मैं भगवान महाकाल का बेटा हूं, मैं यहाँ रुक सकता हूं। मुख्यमंत्री Mohan Yadav ने रात में ना रुकने वाली कहानी के पीछे एक वाक्य बताया। उन्होंने कहा कि सिंधिया महाराज को एक रणनीति के तहत अपनी राजधानी को ग्वालियर ले जाना था और कोई आक्रामक ना हो, इसलिए ये मिथक गढ़ा गया।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि राजा महाकाल तो पूरे ब्रह्मांड के राजा हैं। सीएम ने यह भी कहा कि अगर उन्हें नुकसान ही करना होगा तो वो कहीं भी कर सकते हैं। नगर निगम सीमा से क्या लेना देना है? भगवान महाकाल केवल नगर निगम सीमा के राजा थोड़ी हैं, वो पूरे ब्रह्मांड के राजा हैं। भगवान महाकाल की इच्छा थी तो मुझे उन्होंने सीएम बनाया और कहा कि तुम यहाँ मिथक तोड़ो। मुख्यमंत्री डॉक्टर Mohan Yadav ने सभा को संबोधित करते हुए ये भी कहा कि ये उदाहरण है। Mohan Yadav ने कहा कि हम सबके लिए सौभाग्य की बात है और मुझे इस बात का आनंद है। जाने अनजाने में पता नहीं कोई घटना हुई तो राजनीतिक घटना जरूर महाराज सिंधिया ने की थी। दौलत राव जी के समय में अठारह में राजधानी यहाँ से गई तो उन्होंने समीकरण बनाए। उन्होंने कह दिया कि यहाँ पर राजा रात में नहीं रहेगा वरना सब निपट जाएगा तो कोई आएगा ही नहीं, दूसरा कब्जा करने के लिए यहाँ आ जाएगा। Mohan Yadav ने कहा कि सिंधिया की राजनीतिक रणनीति के बाद से जाने अनजाने में हम लोग भी ये बात मानने लगे कि राजा रात में नहीं रुकेगा। अरे राजा तो बाबा महाकाल हैं, हम तो बेटे हैं उनके, क्यों नहीं रात में रुकेंगे? हम बाबा महाकाल के बाल बच्चे हैं, बाबा तो जन्म देने वाले हैं, आशीर्वाद देने वाले हैं। इसके अलावा वो किसी का नुकसान नहीं करते। Mohan Yadav का नाम सीएम पद के लिए चुना गया तो कांग्रेस ने उठाया था सवाल। दरअसल मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री Mohan Yadav मूल रूप से उज्जैन के ही रहने वाले हैं। वो उज्जैन दक्षिण सीट से तीन बार के विधायक रहे हैं। जब भाजपा ने उनका नाम सीएम पद के लिए चुना तो एक नई तरह की बहस शुरू हो गई। मध्य प्रदेश कांग्रेस की मीडिया विंग के चेयरमैन के के मिश्रा ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा था कि मध्य प्रदेश के नवघोषित मुख्यमंत्री डॉक्टर Mohan Yadav को बधाई और शुभकामनाएं। क्या कोई सनातनी ये बताएगा कि बाबा महाकाल की नगरी उज्जैन में अब दो राजा कैसे रहेंगे? रात में रुकने को लेकर क्या था मिथक? दरअसल मान्यता रही है कि उज्जैन के राजा भगवान महाकालेश्वर यानी बाबा महाकाल ही हैं, इनसे बड़ा कोई शासक नहीं है। मान्यता रही है कि कोई भी राजा उज्जैन में रात में नहीं ठहरता। इसके पीछे तर्क दिया जाता है कि एक शहर में दो राजा नहीं ठहर सकते। अगर कोई भी राजा, मंत्री या नेता यहाँ रात में ठहरता है तो उसे इसका खामियाजा भी भुगतना पड़ता है। मध्य प्रदेश के सीएम Mohan Yadav को भगवान हनुमान ने पहनाई माला। दरअसल इसी बीच मध्य प्रदेश से एक वीडियो भी सामने आया जो काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। मध्य प्रदेश में सीएम बनने के बाद Mohan Yadav लगातार दौरे कर रहे हैं। इस दौरान Mohan Yadav उज्जैन दौरे पर भी पहुंचे थे। महाकाल की नगरी में सीएम Mohan Yadav का अनोखा स्वागत भी हुआ। यहाँ उन्हें बजरंग बली का रूप धारण किए हुए एक व्यक्ति ने क्रेन पर चढ़कर माला पहनाई। मुख्यमंत्री Mohan Yadav को बजरंग बली की तरफ से क्रेन पर चढ़कर माला पहनाते हुए पल कैमरे में कैद हो गए। अब माला पहनाने का वीडियो भी काफी तेजी से वायरल हो रहा है। दरअसल ये वायरल वीडियो उज्जैन का बताया जा रहा है, जहां पर राज्य के सीएम महाकाल की नगरी पहुंचे थे।
यहाँ के लोगों ने सीएम का स्वागत अनोखे तरीके से किया, जिसका वीडियो अब सामने आया है। स्वागत की तैयारियों में बजरंग बली के रूप को ही सामने दिखाया गया है, जिसमें उन्हें तैयार किया गया और Mohan Yadav का काफिला जब पास पहुंचा तो उन्हें रोककर आयोजकों ने क्रेन पर लटकाकर बजरंग बली का रूप धारण किए व्यक्ति को भेज दिया। बजरंग बली ने सीएम मोहन को आशीर्वाद देते हुए उन्हें माला पहनाई। माला पहनाने के बाद बजरंग बली का रूप धारण किए व्यक्ति ने अपना शक्ति प्रदर्शन भी किया। वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आने के बाद वायरल हो गया है। लोग इस वीडियो को ज्यादा पसंद कर रहे हैं। एमपी के सीएम डॉक्टर Mohan Yadav के स्वागत समारोह के लिए हजारों की भीड़ भी इकट्ठा हो गई थी। यहाँ हनुमान जी का जो रूप धारण किए व्यक्ति था उसने अनोखे तरीके से स्वागत किया, तो देखते ही देखते सोशल मीडिया पर यह वीडियो वायरल हो गया और सीएम को देखने के लिए हजारों की भीड़ भी काफी ज्यादा उत्साहित नजर आई। दरअसल आपको बता दें कि बीते दिसंबर को ही मध्य प्रदेश के साथ साथ चार राज्यों के चुनावी नतीजे जारी किए गए थे, जिसमें भाजपा के पक्ष में नतीजे रहे। भाजपा ने चार में से तीन राज्यों में जीत हासिल की। भाजपा की जीत के बाद सबसे बड़ा सवाल खड़ा हुआ कि आखिर एमपी, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री किसे बनाया जाएगा। जब भाजपा ने तीनों राज्यों के सीएम के नाम का ऐलान किया तो लोग भौचक्के रह गए। भाजपा ने तीनों ही राज्यों में तीन नए नए चेहरों को मुख्यमंत्री बना दिया, जिसमें छत्तीसगढ़ में विष्णुदेव साय, एमपी में डॉक्टर Mohan Yadav और राजस्थान में भजन लाल शर्मा को सीएम की कुर्सी मिली। लेकिन जब से मध्य प्रदेश को नए सीएम के तौर पर Mohan Yadav मिले हैं, वो किसी न किसी वजह से सुर्खियों में बने हुए हैं। पहले ही दिन कुर्सी संभालते ही उन्होंने दो बड़े फैसले लेकर सबको चौंका दिया था और अब एक बार फिर से उनके चर्चे चारों तरफ हो रहे हैं। फिलहाल हमारे खास शो में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।